हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ रभी महाँ स्वागत करता हूँ आप सबी का आपके अपने चैनल और्टमाल के अकरस में फ्रेंट्स आज का हमारो टॉपिक है डिफ्रेंट्स बिट्विन टुटोग और फोल इस्टोग पेट्रोल इंजन फ्रेंट्स ये बहुत ही important topic है आपके 3 point of view से देख लीजिए इंट्रव्य point of view से एक्जام point of view से बहुत ही important topic है फ्रेंट्स आगे अबरने से पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please subscribe कर लीजिए और वेल आइकन को इफ्रेस कर लीजिए जैसे कि आने वाली वीडियो के notification आपको टाइम पर मिल जाएं तो friends आईए वीडियो को सुरू करते हैं friends हमारे जो पहला difference है वो है पहले हम two stock engine में देखते हैं this we get to power stock at only one revolution of crankshaft two stock engine में हमें जो power stock मिलता है वो crankshaft के एक revolution complete होने पर हमें मिल जाता है piston उपर से नीचे आती है तो हमें 180 degree rotation मिल जाता है उसके बाद नीचे से उपर जाने पर हमें power stock मिल जाता है इस पार plug के through blast होकर और जो crankshaft है उसका 180 degree और rotation एड हो जाता है मतलब हमें 360 degree rotation के बाद इसमें power stock मिल जाता है four stock engine में क्या होता है in this we get power stock at two revolution of crankshaft crankshaft के दो revolution के बाद हमें इसमें power stock मिलता है piston इसमें उपर से नीचे आती है नीचे से उपर फिर अगयन यह refute होता है इसमें four stock होते हैं suction compression power exhaust यह चारों को फूरा करते हुए हमारी जो crankshaft है वो दो revolution complete करती है it means 720 degree rotation होता है उसके बाद हमें power stock मिलता है अगला जो difference है वो है it uses force for fuel outlet and inlet two stock engine में क्या होता है fuel को inlet करने के लिए और exhaust जो gases होती है उन्हें वहार निकालने के लिए इसमें force होती है exhaust port और inlet port जिसके तुरू inlet port के तुरू हमारा इसमें fuel enter करता है और exhaust port के तुरू blast के बाद जो warm gases होती है exhaust gases वो इससे exhaust हो जाती है forest stock engine में क्या होता है it uses valve for outlet and inlet of fuel इसमें fuel के inlet होने के लिए और warm gases के exhaust होने के लिए valves का reuse होता है यह देख सकते हैं आप इसमें inlet valve है इसके तुरू fuel enter होता है और यह exhaust valve है इसमें exhaust stock में हमें जो warm gases होती है वो out हो जाती है और यह open होता है उसमें तीसरा difference जो है वो है thermal efficiency of this type of engine is lower two stock engine की जो thermal efficiency होती है वो बहुत कम होती है as comparison to four stock engine क्योंकि इनका जो size होता है आप विक की वगएर हम देखते होंगे two stock engine यूज होती है उनका जो size होता है बहुत कम होता है इसलिए उनकी heat कम produce होती है इसलिए उनकी thermal efficiency कम होती है जबकि four stock engine में क्या होता है higher thermal efficiency होती है इन engines की क्योंकि इनका जो size होता है बहुत होता है इसलिए इनकी जो blast होता है वो और ज़्यादा बड़ा हो जाता है और इनकी thermal efficiency increase हो जाती है चौता जो difference है वो है two stock engine requires pre-mixing of oil and fuel two stock engines में क्या होता है जो lubrication oil होता है वो fuel जो हम petrol डलवाते हैं उसी के साथ हमें जो lubrication oil होता है वो डलवाना पड़ता है जबकि four stock engine में क्या होता है they don't require pre-mixing of oil and fuel इसमें हमें lubrication oil को petrol के साथ डलवाने की ज़रुद नहीं होती इसका अलग हमारे जो lubrication system होता है उसमें अलग से oil डलवाना पड़ता है फ्रेंट से पांसमा जो difference है वो है it requires more lubrication oil because some oil burn with the fuel जैसा कि हमने पिछले point में देखा कि इसमें जो lubrication oil होता है वो petrol के साथ mix होता है और अगर हमारे जब lubrication oil petrol के साथ mix होगा तो वो petrol obvious है कि petrol के साथ थोड़ा थोड़ा burn भी होगा तो इसमें इस वज़य से ज़्यादा lubrication oil consume करता है जबकि four stock engine में it requires less lubrication oil because they don't burn oil इसमें जो हमारे lubrication oil होता है वो अलग दूसरी जगा श्टोर होता है और वो fuel के साथ burn नहीं होता इसलिए इसमें हमें कम lubrication oil की ज़रुवत होती है फ्रेंट जो six difference six or large difference है वो है they have less fuel efficiency because they consume the fuel once at every two stocks for two stock engines में क्या होता है कि इनकी जो fuel efficiency होती है वो कम होती है क्योंकि हमें पता है इसमें हमें दो stock के बाद power मिल जाती है और हमें again fuel की जरुवत होती है मतलब दो stock के बाद हमें fuel की जरुवत होती है इसलिए हमें इसमें ज़्यादा fuel consume होता है जबकि four stock engines में क्या होता है four stock के बाद हमें fuel की जरुवत होती है piston चार वार up-down करेगी तब हमें fuel वापस से चाहिए होगा complete होने के बाद इसलिए इसमें fuel ज्यादा consume होता है जब कि 4-stock engines में fuel कम consume होता है यह थे हमारे कुछ major differences between 2-stock and 4-stock petrol engines यह वीडियो helpful रही होगी तो please वीडियो को लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है तो please subscribe कर लीजिए और rail icon को भी press कर लीजिए और वीडियो फूरा देखने के लिए धन्यवाद friends आपका एक like हमारे लिए motivation के लिए तरह काम करता है जिससे कि हमें आने वाली वीडियो में बनाने मदद मिलती है तो friends चुड़े रही हमारी चैनल के साथ अपना support हम पर बनाए रखिए तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद